जन्मपत्री का नवम भाव क्या सिर्फ हमें हमारे भाग्य के बारे में ही बताता है या और भी बहुत सारी जानकारियां देता है? क्या नवम भाव सिर्फ शुभ श्रेणी में ही आता है या नवम भाव में कुछ ऐसा भी होता है जो ज़िंदगी के अशुभ फल के बारे में भी हमें जानकारी देता है? कहने का तात्पर्य दर्शकों, किसी भी कुंडली के किसी भी भाव की बहुत ज़्यादा महत्वता होती है, परंतु उसके बारे में समझना बहुत आवश्यक होता है। इसीलिए हमने भाव और भावेश से संबंधित एक प्लेलिस्ट बना रखी है, जिसके अनुसार आपको बहुत सी जानकारियाँ मिल सकती हैं कि किसी भाव से संबंधित क्या फल होते हैं, या उस भाव का स्वामी कहीं जाकर बैठा है या किसी तरह से बैठा है, किसी के साथ बैठा है तो क्या प्रभाव हो सकता है। उसी श्रेणी में आज नवम भाव की जानकारी रखेंगे कि क्या नवम भाव सिर्फ शुभ फल ही देता है या कुछ अशुभ कारक भी हो सकते हैं इसके। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं astrologer Shailesh Jain आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, नवम भाव के बारे में सबसे पहली जानकारी जो सामान्य तौर पर सभी जानते हैं कि यह जन्मपत्री का भाग्य भाव होता है, यानी किसी व्यक्ति का भाग्य में कहाँ अप्स एंड डाउन्स आएंगे ये जानने के लिए इंसान नवम भाव के बारे में जानकारी देखना चाहता है। वहाँ बैठी हुई राशि या कोई ग्रह या किसी तरह की दृष्टि का संबंध, ये सब जानकारियाँ आप नवम भाव से भाग्य के लिए देखते हैं। लेकिन दर्शकों, क्या आपने ये सोचा कि नवम भाव आपकी ज़िंदगी में उच्च कोटि के ज्ञान का भी होता है? यानी जो बेसिक लाइफ की नॉलेज होती है वह हम नवम भाव से नहीं लेते, किसी और भाव से लेते हैं। लेकिन किसी भी चीज़ की ज़्यादा एनालिटिकल पावर, किसी भी चीज़ को गहराई से समझना, किसी भी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा एनालिसिस करना, जिसे हम उच्च शिक्षा भी कह सकते हैं और उच्च अनुभव भी कह सकते हैं, उसके लिए भी नवम भाव पर ध्यान देना चाहिए कि नवम भाव में कौन सा ग्रह बैठा है या नवम भाव को कौन सा ग्रह देख रहा है। सिंपल भाषा देखो तो हायर एजुकेशन, लेकिन आप लोग सिर्फ हायर एजुकेशन तक ही मत रहिए, हायर लेवल का एक्सपीरियंस भी नवम भाव से देखना है। ऐसे ही एक अशुभ फल भी देखा जाता है। कभी-कभी हम बहुत ज़्यादा ऐसी गलतियां कर बैठते हैं ज़िंदगी में जिसके कारण हमारा धन एकदम से हमारे हाथ से छूट जाता है। सही मायने में देखा जाए तो नवम भाव का संबंध है तो भाग्य से ही, एक कारक भाग्य बहुत बड़ा कारक माना जाता है, लेकिन धन हानि भी नवम भाव से देखी जाती है और खासकर ऐसी धन हानि जिसमें कि हमारी बुद्धि भ्रष्ट होने के कारण हमने अपने धन की हानि करी। दर्शकों, बुद्धि भ्रष्ट होना कोई डेफिनेशन तो है नहीं उसकी, लेकिन कभी-कभी इंसान अपने आप को बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट समझ लेता है और ओवर इंटेलिजेंस के कारण जब हम खुद अपने कर्मानुसार गलतियां करते हैं ना, तब जो धन हानि होती है वह नवम भाव से देखनी चाहिए कि आखिर क्या मेरे से ऐसी गलती हुई जिसके कारण मेरा इकट्ठा धन बर्बाद हो गया या मेरी मेहनत का धन कहीं चला गया। ठीक ऐसे ही आप जो संपत्ति खुद बनाएंगे, खुद कमाएंगे, खुद की मेहनत से जिस संपत्ति पर आप खर्च करेंगे ना, उसके लिए भी नवम भाव का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। कई लोगों को देखा होगा आपने, उन्हें बहुत ज़्यादा पैतृक संपत्ति मिलती है परंतु खुद एक मकान अपनी कमाई से नहीं बना पाते। नवम भाव सहयोग नहीं दे रहा होता उन्हें, लेकिन पैतृक संपत्ति संभाल के चलते हैं तो बैठ कर खाते रहते हैं। लेकिन वहाँ पर आप उन्हें कहेंगे कि आचार्य जी इनका तो भाग्य बहुत अच्छा है। दर्शकों, खुद की कमाई हुई संपत्ति के लिए भाग्य का होना और भी ज़्यादा आवश्यक है। कई बार पैतृक संपत्ति हाथ से छूट जाती है, लेकिन आप अपनी कमाई हुई संपत्ति को स्थिरता दोगे या नहीं, यह आपका नवम भाव बताएगा। आप कहेंगे आचार्य जी उदाहरण के साथ बताइए कि कोई ग्रह वहाँ बैठा है तो किस तरह से प्रभाव देगा। दर्शकों, उसके लिए हमने ग्रहों से संबंधित अलग-अलग प्लेलिस्ट बना रखी है कि कोई ग्रह नवम भाव में बैठकर कैसा फल देता है। आप उस प्लेलिस्ट के ज़रिए देख सकते हैं, क्योंकि यह वीडियो इस बात से संबंधित है कि नवम भाव क्या बताता है, इसीलिए ये उस प्लेलिस्ट में जाके जुड़ेगी वीडियो जो भाव और भावेश की है, यानी सिर्फ आपकी जन्मपत्री में भाव और सिर्फ आपकी जन्मपत्री में भाव के स्वामी का क्या प्रभाव पड़ सकता है, इसकी जानकारी इस वीडियो में दी जा रही है। तो इसलिए नवम भाव एक और बात भी बताता है जो आप सबको पता है कि हम अपने बड़े बुजुर्गों के लिए वो हमारे साथ कैसा प्रभाव देंगे, हमारा उनके साथ संबंध कैसा रहेगा, हमारा पिता के साथ संबंध कैसा रहेगा, ये आप नवम भाव से देखते हैं। लेकिन दर्शकों, एक और बात खास तौर पर समझिए इसके लिए, वह यह है कि क्या आपकी अपने बड़े बुजुर्गों के साथ संबंधों में तनाव आ सकता है? क्या ऐसा हो सकता है कि आप तो चाहेंगे सेवा करना पर किसी कारण से सेवा नहीं कर पाएंगे? सब नवम भाव से देखिए। या फिर ऐसी कोई परिस्थिति जिसके कारण आपको बचपन से ही खुद ही सब कुछ करना पड़ेगा, बड़ों का हाथ होते हुए भी आपको बड़ों का सहयोग नहीं मिलेगा अपने परिवार के। नवम भाव से देखिए या नवम भाव के स्वामी से देखिए, जिसे हम नवमेश कहते हैं, कि वह कहाँ जाकर बैठा है, किसके साथ बैठा है, या नवम भाव पर कौन से ग्रह दृष्टि दे रहे हैं, किस भाव के स्वामी दृष्टि दे रहे हैं। यह बातें सुनने में कभी-कभी कुछ लोगों को बेसिक लगती हैं, लेकिन दर्शकों जब कुंडली का विवेचन करते हो ना, या अपनी कुंडली खुद भी देखने की कोशिश करते हो, तो इन्हीं बातों को तो भूल जाते हो कि किस तरह से इसके बारे में एनालिसिस किया जाए। जैसे कि मैं शुरू में आपसे बोल रहा था कि हायर एजुकेशन, लेकिन एक बात बताइए, हमारा अनुभव और एजुकेशन के अलावा ऐसी भी बातें तो हैं जिसके कारण हम धर्म और शास्त्र में रुचि रखते हैं। नवम भाव उसी धर्म और शास्त्र के बारे में आपको बताता है कि आप किस तरह के धर्म और शास्त्र में रुचि रखते हैं। आप कहेंगे आचार्य जी किस तरह का धर्म और शास्त्र, धर्म तो धर्म होता है। ऐसा नहीं है दर्शकों, कुछ लोग धर्म में बहुत ज़्यादा मानते हैं और कुछ बिल्कुल नहीं मानते। कुछ लोग तो ऐसी परिस्थितियां कर देते हैं जो उनके अपने धर्म के खिलाफ होती है। सब कुछ नवम भाव बता देगा उनके कुंडली का। ठीक ऐसे ही कौन से शास्त्र उन्हें अच्छे लगते हैं, कौन से शास्त्र मतलब बहुत तरह के शास्त्र हैं, यानी कुछ ऐसे शास्त्र जो सीधी सीधी भाषा में बातें समझाते हैं, कुछ ऐसे शास्त्र जो कहीं ना कहीं कुछ अलग ही तरह का फल देते हैं लोगों को। मैं शब्दों का प्रयोग नहीं कर सकता, आप समझदारी से सोचिए इस बारे में कि ऐसे कौन-कौन से शास्त्र हो सकते हैं। तो कई बार बड़े विचित्र शास्त्रों में इंसान की रुचि बन जाती है। नवम भाव बताएगा कि किस तरह के शास्त्र में आपकी रुचि है। या इसे ऐसे मान लीजिए, किस तरह का शास्त्र आपको अच्छा फल दे सकता है, उसका ज्ञान आपको आध्यात्मिकता की तरफ भी लेके जा सकता है, या फिर आपके ज्ञान का बढ़ोतरी कर सकता है, या फिर धन की बढ़ोतरी कर सकता है। यह सब नवम भाव बताने वाला है आपकी जन्म पत्रिका। और साथ ही नवम भाव एक और जानकारी दे सकता है दर्शकों कि आखिर आप एक जगह टिक पाते हैं या नहीं टिक पाते। यह बात पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ दोनों पर अप्लाई होती है। कई बार कुछ लोग होते हैं बड़े घूमते फिरते रहते हैं, ट्रैवल करते रहते हैं, अपनी पर्सनल लाइफ में करते हैं या प्रोफेशनल लाइफ में, यह बात नवम भाव बताएगा। या ट्रैवल करते ही नहीं, कुछ लोगों को अपना घर बड़ा प्यारा लगता है, उनसे ट्रैवलिंग का काम होता ही नहीं, या वैसे भी घूमने नहीं निकलते, बस अपना कमरा, अपना घर, अपना परिवार, बाहर की दुनिया से ज़्यादा मतलब नहीं रखते। कैसा होगा ये सब नवम भाव बताएगा दर्शकों। इसीलिए नवम भाव को सिर्फ भाग्य मत समझा करो। ऐसे ही कभी-कभी क्या होता है दर्शकों, कुछ लोग अपनी संपत्ति से जुआ खेल लेते हैं। बड़ा विचित्र है पर सत्य है। क्या आप ऐसा करेंगे? नवम भाव बताएगा। कहीं आप अपने आप को उन कंट्रोल के दायरों से बाहर ना ले आएं कि आप अपनी ही कमाई हुई संपत्ति या पैतृक संपत्ति का भी नुकसान कर दें। नवम भाव बताएगा। इसीलिए नवम भाव का विवेचन करते हुए ध्यान रखो कि सिर्फ भाग्य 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 नहीं है, दुर्भाग्य भी हो सकता है, यानी सौभाग्य और दुर्भाग्य दोनों, लेकिन वो किस तरह से किस विषय में नवम भाव बताएगा।
जैसे जब आप पैदा होते हैं तो सबसे पहले अपने परिवार के लोगों से ही तो मिलते हैं। आपके परिवार के लोगों के साथ आपका संबंध कैसा रहेगा, नवम भाव बताएगा। क्या आप अपने कल्चर में कुछ बढ़ोतरी करेंगे या अपने कल्चर से अलग चले जाएंगे, किसी दूसरी परंपरा में ही जाके अपनी ज़िंदगी का व्यापन करेंगे? क्या आपको दूसरी परंपराओं को समझना पसंद आता है? नवम भाव बताएगा। मैं एक बार फिर से रिपीट कर दूं, आप लोग ये वीडियो देखते हुए सोच रहे होंगे उदाहरण नहीं दिए जा रहे। दर्शकों, कई बार इंसान के मन में यही आता है कि मैं अपनी ज़िंदगी का कौन सा हिस्सा किस भाव से देखूं। इसी कारणवश ये वीडियो बनाई जा रही है, जिससे आपको पता लगे कि पार्टिकुलर भाव के अंदर क्या कारक होते हैं और किस तरह से अपनी कुंडली के अंदर आप उसे देख सकते हैं। फिर भी विचित्र तौर पर भी और बहुत ही वर्णन के साथ और वीडियोस भी हैं जो भाव और भावेश से संबंधित हैं, जहां पर उदाहरण भी सम्मिलित किए गए हैं। तो उसके लिए चैनल सब्सक्राइब करना होगा और या फिर प्लेलिस्ट के लिए आपको जाना पड़ेगा, उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। अब थोड़ी सी बात और करते हैं कारक की, फिर वाणी को विराम दूंगा। तो अंततः यह भी जान लीजिए, क्या आप किसी भी तरह की धार्मिक प्रक्रिया में निवेश करेंगे? क्या आप किसी भी तरह का कुछ ऐसी संस्थान खोल पाएंगे जो सिर्फ और सिर्फ पार्टिकुलर रिलीजन को ग्रो करे या वहाँ के लोगों के साथ कनेक्ट हो? यानी एक तरीके से जो पुराने ज़माने में अकोमोडेशंस होती थी जिन्हें धर्मशालाएं कहते थे, क्या इस तरह की चीज़ों में आपका इन्वेस्टमेंट होगा? तो उसके लिए अर्निंग भी तो चाहिए। नवम भाव बताएगा। यानी धार्मिक प्रक्रियाओं से आपको लाभ होगा या कभी-कभी आपको उसके ज़रिए मान सम्मान का भी खतरा हो सकता है, नवम भाव बताएगा। ठीक ऐसे ही दर्शकों, हमारे रिश्तेदारों के अंदर हमारे मामा के ख़ानदान के साथ जो संबंध बन सकते हैं, नवम भाव बताएगा। हमारी भाभी के साथ हमारे संबंध कैसे होंगे, क्या वो माता समान हमारे लिए व्यवहार करेंगी या कभी-कभी संबंध इतने बिगड़ जाएंगे जो परिवार में बंटवारा भी हो जाए, नवम भाव बताएगा। कारण भाभी नहीं है, रिश्ता भाभी के साथ कैसा है, इसे देखने के लिए नवम भाव की गहराई को समझिए। इसलिए दर्शकों, कारक तो बहुत सारे हैं, कोशिश करी है जो आमतौर पर रेलिवेंट ज़िंदगी में हमारे काम आ सकें वह जानकारी आपको दी गई है। फिर भी आप नवम भाव से संबंधित या भावेश से संबंधित कुछ जानना चाहते हैं तो स्पेसिफिकली कमेंट बॉक्स में बताइए, हम ज़रूर उसके लिए वीडियो लेके आएंगे। और अभी तो और भी बहुत सारी वीडियो आएंगे जो भाव और भावेश में सम्मिलित होती जाएंगी। क्या ऐसी वीडियो पसंद आई जिसमें सिर्फ कारक हैं? तो ज़रूर बताइएगा और लाइक भी कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।